डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है कि दो तो वुमेन हैं और पाँच मैन हैं। अगर ये दो, सात लोग मिलकर काम करें कोई एम्ब्रॉयडरी वर्क को, कितने हैं? Two women and five man, ये मिलकर किसी एम्ब्रॉयडरी वर्क को चार दिन में कंप्लीट कर देते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि दो women and five, dear students, इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि two women and five man, ये सात लोग मिलकर कोई एम्ब्रॉयडरी वर्क को करें तो चार दिन में इस एम्ब्रॉयडरी वर्क को कंप्लीट कर देते हैं। कितने? टू वुमेन और फाइव मैन, ये मिलके चार दिन में किसी एम्ब्रॉयडरी वर्क को कंप्लीट कर देते हैं। वहीं अगर दूसरी टीम बन जाए जिसमें थ्री वुमेन हो और सिक्स मैन हो, ये टीम अगर है ऐसी टीम, तो ये नौ लोग मिलके उस एम्ब्रॉयडरी वर्क को तीन दिन में कंप्लीट कर देंगे। तो ये डेटा हमको दिया हुआ है और हमें फाइंड क्या करना है कि अकेली एक वुमन उस काम को कितने दिन में ख़त्म कर सकती है, या फिर अकेला एक मैन, एक आदमी उस काम को कितने दिन में ख़त्म कर सकता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कंसीडर करेंगे let one man alone can finish the complete work in how many days? X days. हमने ये मान लिया है। ठीक है, इसी तरह से अब हम ये मान लेते हैं let one woman alone can finish the complete work in y days. ये हमने दो एजम्पशंस लिए, दो वेरिएबल्स अज्यूम किए। अब इन्हीं के ऊपर बेस्ड हम क्वेश्चन आगे शुरू करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। सपोज आप किसी काम को दो दिन में कंप्लीट कर देते हैं, कितने दिन में कंप्लीट कर देते हैं? दो दिन में। तो आप मुझे बताइए एक दिन में कितना काम कंप्लीट हो जाएगा?
एक दिन में, भाई दो दिन में आप पूरा काम कर देते हैं तो एक दिन में ऑब्वियसली आधा मतलब वन बाई टू, दो दिन में कंप्लीट, एक दिन में वन बाई टू। ठीक इसी तरह से आपको ये बोला गया कि आप एक काम को तीन दिन में कर देंगे, आपको पता है तीन दिन लगते हैं कंप्लीट काम होने में, तो एक दिन में कितना होगा? वन थर्ड। तो देखिए तीन दिन में आप कंप्लीट काम कर रहे हैं और एक दिन का आपका काम कितना हो गया? One by three of the work. बिल्कुल इसी तरह से अगर आप एक दिन को एक्स डेज में काम कंप्लीट करते हैं, आपको एक्स डेज लग जाते हैं, जैसे यहाँ इस आदमी को लग रहा है, तो आप एक दिन में कितना काम कंप्लीट करेंगे? One by X of the work. तो बस ये लॉजिक मैं यहाँ लगाता हूँ और अब मैं आगे लिखता हूँ, one man's one day's work कितना हुआ? One by X of the complete work या one by of the work, ठीक है ना। Similarly one woman's one day's work वो कितना हुआ? One by Y of the work. अब पहली कंडीशन में क्या है, देखिए पहली कंडीशन इस क्वेश्चन की है कि जो टीम बनती है पहली टीम, उसमें दो तो वुमन होती है और पाँच मैन होते हैं, ये टोटल सात लोग होते हैं। तो इसको हमें निकालना है, तो हम यहाँ लिखेंगे, देखिए पाँच आदमी थे तो हम यहाँ एक आदमी का जो एक दिन का काम है one by X of the work, तो हम यहाँ लिखेंगे फिर five man's one day's work कितना हो जाएगा? Five multiplied by one by X. भाई एक आदमी वन बाई एक्स वर्क कर लेता है एक दिन में, एक आदमी वन बाई एक्स वर्क करता है, तो पाँच आदमी मिलकर फाइव टाइम्स वर्क करेंगे, मतलब five by X of the work. Similarly woman कितनी है? वुमन है दो पहली टीम में, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लूंगा फिर two womens one day's work कितना हुआ? टू मल्टीप्लाइड बाय वाई, इसे हम बोलते हैं two divided by Y of the work, ठीक है। अब ये दोनों मिलके काम करते हैं, ये पूरी टीम की तरह काम करती है, पाँच आदमी और दो, दो औरतें, five man and two women, ये मिलके काम करते हैं। तो मैं यहाँ लिखूंगा this implies that two women plus five man वन डेज वर्क कितना होगा? ये टीम, इस टीम का एक दिन का काम कितना होगा? Five upon x plus two upon y of the work. ये बात हुई। अब देखो, ये तो हमने कहाँ से बनाया? ये सारा हमने बनाया था, ये सारा सिस्टम बना था यहाँ से, जो हमने ऐसे एज्यूम किया था कि एक आदमी अकेला सारे काम को एक्स डेज में कंप्लीट करता है और एक, एक औरत, वन वुमन, सारे काम को वाई डेज में कंप्लीट करती है। यहाँ से हमने ये बना दिया कि भाई इनका दो औरतों का और पाँच आदमियों का एक दिन का काम इतना होगा। अब हम जरा क्वेश्चन की भी सुन लेते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन ये बोल रहा है कि two women and five man can finish, can together finish the embroidery work in four days. मतलब ये जो टीम है दो औरतों और पाँच आदमियों की, ये चार दिन में काम कंप्लीट कर देती है। इस सेंटेंस को मैं अपने तरीके से यहाँ लिखता हूँ। हम यहाँ लिखते हैं two women and five man can finish the work in how many days? Four days. अब जरा सोचिए, ये, ये टीम मिलके चार दिन में काम कंप्लीट कर देती है, तो ये इस पूरी टीम एक दिन में कितना काम करेगी? One by four, one by four of the work, क्योंकि चार दिन लग जाते हैं ना काम कंप्लीट होने में। तो एक दिन में वन फोर्थ होगा, दूसरे दिन में टू फोर्थ होगा मिला के, तीसरे दिन में थ्री फोर्थ हो जाएगा, और चौथे दिन में four, four into one by four मतलब वन कंप्लीट वर्क। तो यहाँ मैं लिखूंगा two women plus five men's one day's work कितना हो जाएगा? One by four of the work. ये तो बात हुई क्वेश्चन की। अब ये सेम चीज़ यहाँ भी आई थी, ये हमें कैसे ली थी? हमने जो एक्स और वाई वेरिएबल्स लिए थे उसके अकॉर्डिंग ये है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये है, ये दोनों इक्वल होने चाहिए। तो हम कह सकते हैं five upon x plus two upon y is equal to one by four. अब देखिए ये इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिली? ये एक्चुअली एक इक्वेशन है दो वेरिएबल्स में एक्स एंड वाई, बट ये Linear Equation नहीं है। इसे अभी हम Linear Equation में रिड्यूस कर देंगे, लेकिन उससे पहले एक बात करता हूँ मैं। देखिए क्वेश्चन में स्टेटमेंट क्या था? Two women and five man can finish an embroidery work in four days. यहाँ पे two women, two women and five man can finish the embroidery work in four days. तो ये इक्वेशन बनी। अब दूसरा सेंटेंस क्या है? दूसरा सेंटेंस, दूसरा स्टेटमेंट इसके अंदर क्या है? Three women Three women and six man can finish the work in three days. तो तीन औरतें हैं और छह आदमी हैं। तो उस हिसाब से फिर अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम हम लिखेंगे सिमिलरली। सिमिलरली अब देखो कितने, तीन औरतें और छह आदमी। यहाँ पे देखिए दो औरतें और पाँच आदमी थे, two women and five man, और चार दिन में कंप्लीट करते थे। वहाँ पे कितनी है, थ्री वुमन, तो ये बन जाएगा three upon Y, six man can finish the work in three days, तो ये उसकी इक्वेशन आएगी वन बाई थ्री। ठीक है, तो ये दो इक्वेशंस हमें मिली जो दो वेरिएबल्स में हैं, पर ये Linear Equations नहीं है, इन्हें हम Linear Equations में रिड्यूस कर देते हैं। उससे पहले मैं इन दोनों इक्वेशंस को सेकंड पेज पे कॉपी कर देता हूँ। चलिए, पहली इक्वेशन थी five by x plus two upon y is equal to one by four. दूसरी इक्वेशन थी six upon x plus three upon y is equal to one by three. इनको Linear Equations में रिड्यूस करने के लिए मैं क्या करूंगा, वेरिएबल्स एज्यूम करूंगा। Let one by x is equal to some another variable t and one by y is another variable r. ठीक है, तो ये बन जाएगा, पहली इक्वेशन बन जाएगी five t plus two r is equal to one by four, और दूसरी इक्वेशन बन जाएगी six t plus three r is equal to one by three. यहाँ पे वन बाई फोर है, यहाँ पे वन बाई थ्री है, तो एक काम करते हैं, इस इक्वेशन को हम फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ऐसा करने से हमें ये क्या मिलता है, फोर से मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी टी, फोर से इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे एट are, और ये हो जाएगा वन। दूसरी इक्वेशन को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे बनेगा eighteen t plus nine r is equal to one. अब देखिए हमें ये दो इक्वेशंस मिली है दो वेरिएबल्स में। दो, अब मैं कह सकता हूँ कि ये दोनों इक्वेशंस Linear Equations है और ये दो वेरिएबल्स हैं टी एंड आर, और अब हमें इसे सिंप्लीफाई करना है। मैं चूज़ करता हूँ एलिमिनेशन मेथड। एलिमिनेशन मेथड में मैं क्या करूँगा, पहले दोनों इक्वेशन को कंसिडर करता हूँ, twenty t plus eight r is equal to one. मैं यहाँ लिखता हूँ eighteen t plus nine r is equal to one. अब मैं चाहता हूँ कि ये जो वेरिएबल are है वो एलिमिनेट हो जाए, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से यहाँ पे आर का कोफिशिएंट कौन है, नाइन, तो पहली इक्वेशन को मैं नाइन से मल्टीप्लाई करूंगा और दूसरी इक्वेशन को मैं एट से मल्टीप्लाई करूंगा। ऐसा करने से मुझे क्या नया सेट मिलेगा इक्वेशन का, इस नाइन को मैं पूरी इक्वेशन से मल्टीप्लाई करूंगा, मुझे मिलेगा one eighty t plus seventy two r is equal to nine. Second equation को एट से मल्टीप्लाई करूंगा तो मिलेगा one forty four t plus seventy two r is equal to eight. अब मैं यहाँ पे सेकंड इक्वेशन को पहली इक्वेशन से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, तो इसके लिए मुझे इनके साइन चेंज करने पड़ेंगे। ये सारे पॉजिटिव साइन में है तो सबके सब नेगेटिव साइन के हो जाएंगे। और अब मैं इसे ऐड कर देता हूँ, साइन चेंज करके ऐड कर दिया। यहाँ पे क्या बनेगा, thirty six, thirty six t और उधर बनेगा वन। तो ऐसे में फिर टी की वैल्यू क्या आई, वन बाई थर्टी सिक्स। ठीक है, अब यहाँ देखिए हम किसी मेथड से बाउंडेड नहीं है, हमें किसी ने बोला नहीं कि आपको इसी यही मेथड यूज़ करना है। जनरली क्या होता है, एलिमिनेशन मेथड यूज़ करते वक्त अगर हमें बोला गया हो तो हम क्या करते हैं, किसी एक वेरिएबल को एलिमिनेट करते हैं, फिर दूसरा वेरिएबल निकालने के लिए दूसरे वेरिएबल को एलिमिनेट करते हैं। मतलब आर आर टी निकालने के लिए मैंने आर को एलिमिनेट किया तो टी की वैल्यू आ गई। जब आर को एलिमिनेट किया, अब आर की वैल्यू निकालने के लिए मुझे टी एलिमिनेट करना पड़ेगा। ऐसा तब होता है जब आपको दिया हुआ हो कि भाई ये मेथड यूज़ करो, एलिमिनेशन मेथड यूज़ करो। अब यहाँ पर हमें सिंपल इसे सिंप्लीफाई करना है, तो हम यहाँ मिक्स मेथड भी लगा सकते हैं। तो मैंने टी निकालने के लिए एलिमिनेशन मेथड यूज़ किया है। अब आर निकालने के लिए ज़रूरी नहीं है कि मैं एलिमिनेशन मेथड यूज़ करूँ, मैं इस वैल्यू को यहाँ सब्सटीट्यूट भी कर सकता हूँ, समझे ना आप, क्योंकि उन्होंने मेंशन थोड़ी किया कि कोई मेथड यूज़ करो। अगर स्ट्रिक्टली बोला होता कि एलिमिनेशन मेथड यूज़ करो तो फिर मुझे अब यहाँ पे टी को एलिमिनेट करना पड़ता, दोनों ही वेरिएबल्स मुझे एलिमिनेशन मेथड से निकालने पड़ते। ठीक है, तो अब टी की वैल्यू को मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ किसी भी एक इक्वेशन में, मैं ट्वेंटी वाले में रख लेता हूँ या एटीन वाले में रख लेते हैं। चलिए इक्वेशन में पहले लिखता हूँ जिसमें मैं सब्सटीट्यूट करना है eighteen t plus nine r is equal to one. T की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं वन बाई थर्टी सिक्स, तो ये बन जाता है eighteen multiplied by one by thirty six plus nine r is equal to one. आप जानते ही एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, आपको इक्वेशन मिली nine r is equal to one minus one by two, और इस तरह से आपको आर की वैल्यू मिल गई वन बाई एटीन। तो यहाँ देखिए दो चीज़ें आ गई आपके पास, आपको, आपको जो मिला है टी की तो वैल्यू मिल गई है वन बाई थर्टी सिक्स और आर की वैल्यू मिल गई है वन बाई एटीन। आपको याद होगा जब आपने एजम्पशन ली थी तो आपने टी को वन बाई एक्स को टी बोला था, ठीक है, और वन बाई वाई को आर, तो वही वैल्यू अपने यहाँ रखते हैं हम। One by x was equal to t और यह है वन बाई थर्टी सिक्स, ठीक है। दूसरी बात आपने बोली थी one by y is equal to r which is equal to one by eighteen.
इससे क्या साबित हुआ? इससे ये साबित हुआ कि x की वैल्यू 36 है और y की वैल्यू 18 है। अब ये x और y है क्या? X तो 36 आ गया और y 18 आ गया। X और y एक बार फिर से नज़र मारते हैं। आपको याद होगा जो हमने एजम्पशंस ली थी, अकॉर्डिंग टू एजम्पशंस x क्या है? One man alone can finish the complete work in x days और one man one woman alone can finish the work in complete one woman alone can finish the complete work in y days. तो आपको आंसर ऐसे लिखना पड़ेगा यहाँ पर, x की वैल्यू 36 है तो आपको लिखना पड़ेगा one man alone can finish the work in 36 days. ये आंसर आपको देना पड़ेगा, आपको मार्क्स मिलेंगे इसके। आप x और y में इसको नहीं छोड़ सकते क्योंकि जो पूछा गया है आपको उसका जवाब देना पड़ता है उसी लैंग्वेज में। One woman alone can finish the work in 18 days. अगर आप ऐसा नहीं लिखते हैं आंसर इस फॉर्म में जिस जिस तरीके से आपसे पूछा गया है वैसे आप आंसर नहीं बनाते हैं तो आपके मार्क्स कट सकते हैं।